एक ऐसी प्रॉब्लम यदि आपने सही से टैकल किया तो आप बहुत जल्दी सॉल्व कर लेंगे, और यदि आप थोड़ा सा अप्रोच भटक गए तो फिर आपको बहुत ज़्यादा समय लगने वाला। तो आइए पहले प्रॉब्लम को समझते हैं। देखिए यहाँ पे आपको एक डायग्राम गिवन है जिससे आप बेसिक कंपोनेंट समझ सकते हैं। यहाँ पर आपको दो स्विच दिख रहे हैं S one and S two. इन दो स्विचेस को एक साथ simultaneously T equal to zero पर क्लोज किया जा रहा है। आपको बताना है इस सर्किट में ये जो करंट आई दिख रहा है आपको, इसकी मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी और उस मैक्सिमम वैल्यू होने पर टाइम क्या होगा। क्लियर है? यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिए हुए हैं और ये मोर देन वन करेक्ट का मल्टीपल ऑप्शन है। तो यहाँ पर देखिए आपके पास बेसिकली आई मैक्स और टाइम टाउ की वैल्यू पूछी गई जब आई मैक्स होगा। आई थिंक क्वेश्चन आपको क्लियर है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। देखिए अब इसको सॉल्व कैसे करें, तो जाहिर सी बात है यहाँ पर आपको देखिए दिख रहे होंगे लूप, राइट। तो एक सबसे सिंपल तरीका क्या है सॉल्व करने का कि आप इसमें से लूप ड्रॉ करोगे। एक लूप आप ऐसे ले सकते हो, दूसरा एक ऐसे, यानी कि आप दो स्मॉलर लूप ले सकते हो, एक ऑप्शन। दूसरा ऑप्शन ये कि आप क्या करो, एक स्मॉलर लूप ले लो, ठीक है, और एक फिर बड़ा सा लूप ले लो, राइट राइट। तो आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप चूज करो दो छोटे लूप्स या फिर एक छोटा और एक बड़ा लूप। अब इसमें से कन्वीनियंट कौन सा है, राइट। तो हमारा एक्सपीरियंस बोलता है कि यदि आप एक छोटा और एक बड़ा लूप चूज करते हो देन आपकी कैलकुलेशन थोड़ी सी लेंदी और कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगी, राइट। तो बेस्ट ऑप्शन क्या है कि आप हमेशा चूज करिए दो छोटे लूप्स, राइट। इससे आपकी जो कैलकुलेशन है थोड़ी सी सिंपल हो जाएगी। तो मान लेते हैं आपका ये लूप वन है और ये आपका लूप टू, ठीक है। लूप वन में आपका करंट है आई वन और लूप सेकंड में आपका करंट है आई टू। अब यहाँ पर यदि आप इनका डायरेक्शन देख पा रहे हो तो आप बता पाओगे कि जो आई की वैल्यू है आपको मिल जाएगी I one minus I two, right. अब देखो आई वन और आई टू की वैल्यू क्या होगी। यदि आप इस लूप को ध्यान से देखें तो आप ये बहुत ही इजीली गैस कर पाएंगे कि जो आपके यहाँ पर लूप दिख रहे हैं ना, वो आपको दिख रहा है एक Inductor और एक resistor सीरीज में है और यहाँ पर आपको एक बैटरी ऐसे लगी हुई दिख रही है, राइट। और यदि आपको यहाँ पर याद हो तो ट्रांजिएंट कंडीशन में यहाँ पर आप बहुत ही आसानी से आई लिख पाते थे। आई की वैल्यू क्या होती थी, I equal to I naught one minus e to the power minus R upon L into T, right. हे, और ये जो आर और एल है ना, यहाँ पर जो वैल्यू होती थी ये वो आपकी वैल्यूज है, क्लियर है। नाउ यदि आप इन चीज़ों का यूज करें तो आप देखिए यहाँ पर आई वन की वैल्यू लिख पाओगे, आई टू की वैल्यू लिख पाओगे, राइट। और फिर देखिए कितना सिंपल होने वाला है। देखिए यहाँ पर आपको सेम सिचुएशन दिख रही है, ठीक है। यहाँ पर हमने सेम फार्मूला लिख रखा है जो हमने आपको अभी बताया। और यदि आप यहाँ पर ध्यान से देख पा रहे हो हम लोग यहाँ पर आई वन और आई टू की वैल्यू लिख सकते हैं, ठीक है। आई वन की वैल्यू क्या आ गई यहाँ पर देखो, आई नॉट की जगह आ गया आपका बी अपॉन आर, क्योंकि जो आई नॉट है मैक्सिमम वैल्यू है उस सर्किट में, और जाहिर सी बात है सर्किट मैक्सिमम वैल्यू करंट की क्या होगी, देखो मैक्सिमम वैल्यू होने पर यानी कि स्टेडी स्टेट में होने पर ये जो एल है ये तो कंडक्टिंग वायर की तरह रिएक्ट करेगा, तो आपको इफेक्टिव रेजिस्टेंस कितना मिलेगा आर। सीधी सी बात है आपको आई नॉट क्या मिल जाएगा बी अपॉन आर।
सिमिलरली सर्किट टू में भी, ठीक है, यहाँ पर भी जो टू एल है, जब स्टेडी स्टेट आएगी तो इस टू एल भी बिहेव करेगा एक कंडक्टिंग वायर की तरह, तो नेट रेजिस्टेंस क्या मिलेगा आपको आर। तो आई नॉट की वैल्यू क्या हो जाएगी, बी अपॉन आर. यदि आप इन दोनों वैल्यूज को एक साथ इंक्लूड करें, राइट, तो आपको देखो यहाँ पर आई वन और आई टू की वैल्यू बहुत ही आसानी से यहाँ पर आपको दिख रही है, ठीक है, आई वन और आई टू, क्योंकि आपका जो लूप सेकंड है उसमें टू एल है, राइट, तो यहाँ पर आपको टू एल दिख रहा है, यहाँ पर एल दिख रहा है, और आई की वैल्यू क्या हो जाएगी, I one minus I two, आपने यहाँ पर इसको पुट कर दिया है, राइट। अब देखिए हमसे पूछा गया है मैक्सिमम आई का टाइम, राइट, तो सी, तो जाहिर सी बात है हम लोग क्या कर सकते हैं, हमें पता है कि मैक्सिमम निकालने के लिए आप हमेशा यूज करोगे डिफरेंशिएशन का, राइट। तो क्या होता है डिफरेंशिएशन में, सीधी सी बात है D I upon D T की वैल्यू जीरो हो जाएगी कब, जब आई की वैल्यू मैक्सिमम हो रही होगी, राइट। नाउ आप इस इक्वेशन नंबर वन को डिफरेंशिएट कीजिए, ठीक है, और डिफरेंशिएट करने के बाद जो आपको D I upon D T मिलेगा, इसकी वैल्यू क्या कर देनी है आपको जीरो। जैसे आप इसको जीरो पुट करोगे यहाँ से आपको टाइम की वैल्यू मिल जाएगी, राइट। आप सारे स्टेप्स यहाँ से चेक कर सकते हैं, एकदम एक्यूरेट है, ठीक है। नाउ तो यहाँ पर आपको दिखेगा जो टाइम की वैल्यू निकल के आ रही है जब आपका आई मैक्स हो जाएगा, राइट। टाउ की वैल्यू आपको निकल के आ रही है, देखिए T is equal to two L upon R into log two, right. Now अब आप इस इक्वेशन को, इस वैल्यू को क्वेश्चन नंबर वन में पुट कीजिए और आपको मिल जाएगी आई मैक्स की वैल्यू, राइट। तो जैसे आप पुट करोगे आप देख पा रहे हो यहाँ पे सारे स्टेप्स, ठीक है, आपको यहाँ पर मिल जाएगा I max is equal to B upon four R. I hope problem आपको समझ में आई होगी, आपने कुछ नया सीखा होगा, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you and have a nice day.